सो hey guys Xtreme है तो एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है और आज हम लोग खेल रहे हैं pixelmon फिर से। तो जैसा कि आप लोगों ने पिछले वीडियो में देखा, हम लोगों ने फाइनली एक Dawn Wings Necrazma को अपने टीम में ऐड कर लिया था और आज हम लोग अपने डस्टमैन Necorazma और Dawn Wings Necrazma को ULTRA Necorazma बनाने वाले हैं। और गाइस डस्टमैन Necorazma को शॉर्ट में डस्ट Necorazma और Dawn Wings Necrazma को शॉर्ट में डॉन Necorazma भी बोल सकते हैं। तो हम लोग शॉर्ट फॉर्म में यूज करेंगे डस्ट Necorazma और डॉन Necorazma, नहीं तो बहुत लंबा हो जाता है नाम चिन्ना स्वामी मुत्ता स्वामी की तरह। लेकिन गाइस ULTRA Necorazma से पहले आज हम लोग पकड़ने वाले हैं अपने फाइनल Lake guardians को, जो कि है Uxie. और अगर हम लोगों ने Uxie को पकड़ लिया तो हम लोग फ्यूचर में डियालगिया और गिराटिना को भी समन कर सकते हैं, पालकिया को भी कर सकते हैं वैसे, बट मेरे पास पालकिया का ऑर्ब नहीं है। लेकिन वो सब बाद में, पहले आप लोग Uxie की नई लोकेशन देख लो। अभी तो यहाँ पर Uxie के स्पॉन चांसेस नहीं है क्योंकि ये आफ्टरनून नहीं हो रहा, ये डे हो रहा है शायद। तो ये है हमारा पिछला लोकेशन जो कि मैंने पिछले वीडियो में दिखाया था, और ये है नया वाला। लेकिन यहाँ पर साइड में बीच फॉरेस्ट भी है। और गाइस जैसा कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पर Uxie स्पॉन हो चुका है। मैं बोल रहा था कि जैसा कि आप लोग देख सकते हो ये रूफ फॉरेस्ट है, बट यहाँ पर Uxie भाई साहब स्पॉन भी हो गए। चलो शुरुआत तो बहुत अच्छी हुई है, अब बस ये मुझे मिल जाए क्योंकि इसे ढूंढना थोड़ा बहुत हार्ड है। तो ये रहा ये Uxie और इसे चैलेंज करते हैं। रुको, तो पहले हमेशा की तरह क्विक बॉल फेंक के देखते हैं। तोड़ दिया इसने। तो I think मुझे शेडिंजा से इसका हेल्थ घटाना पड़ेगा, बस शेडिंजा के खिलाफ इसका कोई मूव ना हो। अच्छा इसके पास रेस्ट है तो मुझे फिर से पिछले वीडियो की तरह टैक्टिक आजमाना पड़ेगा। डिसेबल यूज करके देखते हैं। Uxie रेस्ट वाज डिसेबल्ड। चलो बहुत बढ़िया, अब ये रेस्ट तो यूज नहीं कर पाएगा। और ये पानी में मैं इतना हिल क्यों रहा हूँ भाई, शांति से खड़ा नहीं हो सकता यहाँ पर। जल्दी से इसके हेल्थ कम करते हैं, बस इसके पास स्ट्रगल ना हो। चलो इसके हेल्थ पॉइंट सेवन परसेंट पे आ चुकी है। डाइव बॉल फेंकते हैं। अरे रेस्ट यूज कर लिया भाई, फिर से डिसेबल करना पड़ेगा मुझे। ये बार बार कैसे रेस्ट यूज कर रहा है, मैं डिसेबल यूज कर रहा हूँ फिर भी। अबे यार गाइस ये देखो यहाँ पर 89 टर्न हो रहा था और इस भाई साहब ने सोचा स्ट्रगल यूज कर लेते हैं। मेरे सारे डाइव बॉल खत्म हो गए भाई। तो दो मिनट में एक और लेजेंडरी स्पॉन होने वाला है, देखते हैं अगर Uxie रहा तो बढ़िया होगा। स्पॉन चांसेस तो हंड्रेड परसेंट है, लेकिन नहीं हुआ इस बार। फिर से आठ मिनट वेट करना पड़ेगा एंड I don't think आठ मिनट में दोपहर रहेगा, तो मुझे इसके भी नेक्स्ट वाले लेजेंडरी स्पॉन के लिए वेट करना पड़ेगा।
Ten years later.
Okay guys यहाँ पर Uxie फिर से स्पॉन हो गया, तो अब इसे फिर से ढूंढते हैं। ओके I think मिल गया मुझे, ये रहा। रुको अब मैं इसको ब्लॉक करने वाला हूँ, तो इसके लिए जगह बना दी मैंने यहाँ पर। और अब शुरू करते हैं इस पे अल्ट्रा बॉल थ्रो करना, लेकिन हो क्यों नहीं रहा भाई, मैं इस पे अल्ट्रा बॉल थ्रो क्यों नहीं कर पा रहा। ओके I think अब ठीक है। अब एक एक करके इस पे अल्ट्रा बॉल थ्रो करते हैं जल्दी से जल्दी।
मेरे पास सिर्फ ट्वेंटी अल्ट्रा बॉल्स बचे हैं और मुझे लग रहा है कि कम पड़ सकता है। ओके गाइस, हम लोगों ने Uxie पकड़ लिया यहाँ पर। भाई मैं डर गया था, मैंने सोच लिया था कि हम लोग पकड़ नहीं पाएंगे क्योंकि सिर्फ फिफ्टीन अल्ट्रा बॉल बचे थे और ये फाइनली कैच हो गया। तो देखो ये रहा हमारा Uxie, जो कि जो कि क्या बोलूं मैं, जो कि Uxie है।
अच्छा।
इसकी साइज देखो गाइस, इसकी साइज एनॉर्मस है। Pixelmon तो बहुत अच्छा हो रहा है आजकल। तो गाइस हम लोगों ने यहाँ पर तीनों के तीनों Lake guardians को पकड़ लिया है। तीनों को पकड़ने में बहुत ज्यादा मेहनत लगी है। तो I think मैंने मेस्प्रिट से जो है रूबी ले लिया था, मुझे लेना बाकी है एजल्प और Uxie से। तो चलो रेड चेन बना लेते हैं पहले। I think मेरे पास इनफ बेरीज है हैप्पीनेस के लिए, देखते हैं इनफ है भी कि नहीं। तो पहले एजल्प का लेवल अप करते हैं। इसका लेवल मुझे करना है सिक्सटी। ओके ये सिक्सटी लेवल हो गया और अब Uxie को सिक्सटी लेवल करते हैं। चलो ये भी सिक्सटी लेवल का हो गया। अब देखते हैं इन बेरीज से इनका काम चलता है कि नहीं। I think तो चल जाना चाहिए। तो मुझे इनका हैप्पीनेस करना है टू हंड्रेड एंड फिफ्टी फाइव। अभी इनका हैप्पीनेस वन नाइनटी है, तो इन्हें बेरीज खिलाते हैं। I think guys enough नहीं होंगे। ओके इसे एक और बेरी खिलाना है। तो गाइस एजल्प का तो हो गया, Uxie के लिए मेरे पास बेरीज नहीं बचे, ये पांच बचे हैं, इन्हें खिला देते हैं। और मुझे एक रूबी चाहिए, तो इस रूबी को मुझे करना है एजल्प पे लेफ्ट क्लिक और ये बन गया रूबी ऑफ will power. और पहला वाला था रूबी ऑफ इमोशन, तो मुझे एक और चाहिए Uxie से, तो हमारा रेड चेन कंप्लीट हो जाएगा। बट उसके लिए मुझे पहले बेरीज चाहिए होंगे। तो गाइस मैं मिलता हूँ आप लोगों से थोड़े बहुत हैप्पीनेस के बेरीज कलेक्ट करने के बाद। ओके, तो I think मेरे पास इनफ बेरीज आ चुकी हैं। तो यहाँ पर मैंने Uxie को थोड़े बहुत बेरीज दी और इसका हैप्पीनेस टू थर्टी सिक्स हो गया। और गाइस मैं देख रहा हूँ कि एक बेरी से इसका हैप्पीनेस दो बढ़ता है, तो इसके हैप्पीनेस के लिए मुझे और दस बेरीज चाहिए जो कि है मेरे पास, तो इसका हैप्पीनेस बढ़ा देते हैं। अरे रुक, तो भाग क्यों रहा है बे? तो I think इसके हैप्पीनेस टू फिफ्टी सिक्स हो चुकी होगी, टू फिफ्टी फाइव हुआ। I think किसी बेरी से एक बढ़ा, बट हमारा काम हो चुका है। तो एक और रूबी चाहिए मुझे और फाइनली इस रूबी को दे देते हैं Uxie को। ओके तो ये बन चुका है रूबी ऑफ नॉलेज। अब Uxie को थोड़ा साइड में रखते हैं। तो गाइस फाइनली हमारे पास तीन तीन रूबीज आ चुकी है, जो कि है ruby of knowledge, ruby of will power and ruby of emotion. तो फाइनली अब हम लोग रेड चेन बना सकते हैं और बना लेते हैं। चलो, तो मुझे बस इन तीनों रूबी को ऐसे रखना है और यहाँ से मुझे रेड चेन मिल जाएगा। ओके फाइनली हमारे पास आ गया है red chain, a mythical chain that is said to link and bind the legendary Pokemon that created in the scene and छोड़ो, मैं इसके प्रोनाउंसिएशन नहीं करने वाला, मुझे पता है मैं गलत ही प्रोनाउंस करूंगा। तो आज का एक काम तो हो गया, हमें रेड चेन मिल गया। और गाइस मुझे लगता है कि हम लोग एक रेड चेन से एक ही लेजेंडरी को स्पॉन कर सकते हैं, बट मेरे पास ऑर्ब दो दो है, एक एडामेंट ऑर्ब और एक ग्रेसियस ऑर्ब। एडामेंट ऑर्ब डियालगिया के लिए और ग्रेसियस ऑर्ब गिराटिना के लिए। तो गाइस नेक्स्ट एपिसोड में हम लोग कौन सा पोकेमोन पकड़ने की कोशिश करेंगे उसका फैसला है आप लोगों के ऊपर। मैं इस बार कमेंट में नहीं बट कम्युनिटी टैब में एक पोल रख दूंगा इस वीडियो के पब्लिश होने के साथ साथ, तो उसमें से आप लोगों को डिसाइड करना है कि नेक्स्ट एपिसोड में आप लोगों को कौन सा पोकेमॉन देखना है।
एक तरफ है डियालगिया और एक तरफ है गिराटिना, जिसको कम्युनिटी टैब में ज्यादा वोट मिले मैं उसी को पकड़ने की कोशिश करूंगा। लेकिन वोट करने के लिए ये वीडियो छोड़ के जाने की जरूरत नहीं है, ये वीडियो देख लो पूरा आराम से फिर जाना, क्योंकि अभी हम लोग अपने डस्ट नेक्रोज़्मा और डॉन नेक्रोज़्मा को ULTRA NECROZMA बनाने वाले हैं। मैं काफी एक्साइटेड हूँ इसके लिए। तो मुझे चाहिए अल्ट्रा नेक्रोजियम सी, जो कि मेरे पास दो है। तो दोनों को मैंने रख दिया है यहाँ पर डस्ट नेक्रोज़्मा और डॉन नेक्रोज़्मा के पास। तो मुझे बी प्रेस करके ये सिलेक्ट करना है। मैं दोनों को साथ में इवॉल्व करने की कोशिश करता हूँ। ओके तो गाइस यहाँ पर हमारे दो दो नेक्रोज़्मा इवॉल्व हो रहे हैं। ULTRA NECROZMA में एक हो चुका है, ओके दूसरा भी हो चुका है। और गाइस देखो जरा चमक देखो इनकी, क्या ही लग रहा है दोनों भाई। गोल्डन और व्हाइट का कॉम्बो बहुत अच्छा लग रहा है। दोनों की आंखों का डिजाइन अलग है क्या? नहीं सेम ही है। ओके तो दोनों यहाँ पर सेम बन गए और बहुत ही बैडएस। इनके दोनों आंखों का पैटर्न थोड़ा अलग है, एक का साइज स्मॉल है और एक का ऑर्डिनरी। मुझे दोनों एक ही लग रहे हैं वैसे। ओके तो ऑब्वियस सी बात है इन पे हम लोग उड़ भी सकते हैं। तो दोनों में तो बिल्कुल भी डिफरेंस नहीं है। मैंने सोचा शायद थोड़ा बहुत डिफरेंस होगा नेक्रोज़्मा अल्ट्रा फॉर्म और ये भी नेक्रोज़्मा अल्ट्रा फॉर्म। तो गाइस यहाँ पर हमारे पास दो दो ULTRA NECROZMA आ चुके हैं, जो कि बहुत ही बैडएस लग रहे हैं। और भाई इनके साइज बहुत ही ह्यूज है। ओके अगर मैं इन्हें वापस बुला लेता हूँ तो ये फिर से नॉर्मल हो जाते हैं, बट हम किसी पोकेमोन के साथ फाइट करते टाइम शायद इन्हें इवॉल्व कर पाएंगे ULTRA NECROZMA में। मुझे दोनों का ये नॉर्मल फॉर्म भी बहुत अच्छा लगता है। तो गाइस मैं सोचा हूँ आज के लिए यही तक रखते हैं। मुझे पता है ये एपिसोड थोड़ा सा छोटा था, आई थिंक ये वीडियो थोड़ा छोटा बनने वाला है, बट टाइम तो सेम ही लगा है इसको भी रिकॉर्ड करने में। आज के वीडियो का लाइक एम रखते हैं हम लोग 350 लाइक्स का, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक गोल कंप्लीट कर देना और कम्युनिटी टैब में वोट भी कर देना कौन सा पोकेमोन नेक्स्ट देखना है आपको। डियालगिया और गिराटिना में से दोनों ही बहुत ज्यादा ओवर पावर्ड पोकेमोन्स है और खतरनाक भी। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर देना, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, और मिलते हैं अगले नए वीडियो में minecraft pixelmon के।